हेलो ऑल ऑफ यू, मैं Abhishek आप सभी का अपने YouTube channel Diamond Super Study Classes में स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि Narration में असर्टिव सेंटेंस चल रहा था, उसके रूल हम लोग पढ़ रहे थे, ठीक। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि कुछ ऐसी चीज़ें बताएंगे कि उनसे सेंटेंस Direct से Indirect बनाने में आप लोगों को आसानी हो जाएगी। तो वो सब चीज़ें आप लोगों को बता रहे हैं, एक से एक बढ़िया रूल बता रहे हैं। और देखिए, ये आज नई चीज़ मैं आप लोगों के सामने लेके आया हूँ। ये आप लोग हो सकता जानते होंगे, लेकिन मैं इसमें जो चीज़ें लिखा हूँ, जितनी चीज़ें मैंने लिखी हैं, वो हो सकता है आप लोगों ने इसमें से 50% आप लोग इसमें से नहीं जानते हैं जो चीज़ें मैंने लिखी हैं, ठीक। तो ये आप लोगों को देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इंटर लेवल के लोग हैं आप लोग, बहुत इंटर लेवल के छात्र हैं और ये चीज़ें आप लोगों को याद रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये जो मैंने टेबल आप लोगों के सामने बनाई है, ये हालांकि अगर मैं वीडियो में बनाता तो ये बहुत देर लग जाती, इसीलिए मैंने बना लिया पहले, उसके बाद मैं आप लोगों को समझा दूंगा, इसके बारे में बता दूंगा, ठीक। उस तरह बहुत टाइम लग जाता अगर एक एक चीज़ें लिखता, ठीक। तो देखिए इसमें क्या था, मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बताया था, जब असर्टिव सेंटेंस स्टार्ट किया था तभी मैंने आप लोगों को बताया था कि समय तथा निकटता सूचक शब्दों में निम्न परिवर्तन, मतलब कि आवश्यक परिवर्तन करते हैं। रिपोर्टेड स्पीच के, रिपोर्टेड स्पीच में अगर कहीं समय तथा निकटता सूचक शब्द आ जाएंगे तो उसमें भी परिवर्तन करना रहेगा, ये मैंने आप लोगों को बताया था। और मैंने बताया था कि इसके बारे में मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा। तो बस वही टाइम आ गया है, आप लोगों को वो सीखने के का टाइम आ गया है और इसकी ज़रूरत भी बहुत ज़्यादा पड़ने वाली है आप लोगों को, क्योंकि अगर ये चीज़ें नहीं जानेंगे तो आप लोग Direct से Indirect बनाने में थोड़ी आप लोगों को प्रॉब्लम होंगी, ठीक। तो आइए हम लोग देखते हैं वो कौन कौन सी चीज़ें हैं। आप लोगों ने देख लिया होगा अब तक टेबल, लेकिन मैं जब बताऊंगा तब आप लोगों को समझ में आ पाएगा इसमें का, ठीक। तो देखिए, समय तथा निकटता सूचक शब्द अगर कहीं पे दिए गए हैं, किसमें, रिपोर्टेड स्पीच में अगर दिए गए हैं, तो हम लोग निम्न परिवर्तन करते हैं। वो कैसे परिवर्तन किए जाएंगे, देखिए अगर आप लोगों को ये चीज़ें Direct में दी रहेंगी, ये Direct में दी रहेंगी आप लोगों को चीज़ें, और इधर मैंने Indirect की लिखी है, मतलब कि Direct इसमें दिया रहेगा और आप लोगों को चेंज करके इसमें से जो चीज़ें होंगी वो लिखनी रहेंगी, ठीक। Indirect में आप लोगों को ये वाली चीज़ें लिखनी रहेंगी। तो देखिए, मान लीजिए आप लोगों को अगर कोई सेंटेंस दे दिया जाए Direct का, ठीक, तो वहाँ पे अगर आप लोगों को now use किया गया हो, अगर रिपोर्टेड स्पीच में नाउ लिखा गया हो, तो Indirect जब आप लोग बनाएंगे तो वहाँ पे नाउ का आप लोग then कर देंगे। क्या कर देंगे, then कर देंगे, ठीक।
और अगर दिस लिखा हुआ है तो उसका आप लोग दैट कर देंगे Indirect बनाते वक्त। और दीज लिखा है तो दोज कर दिया जाएगा उसका, दीज लिखा है तो दोज कर दिया जाएगा। अगर एगो दे दे, अगर आ, आप लोगों को एगो दे दिया जाए तो बिफोर लिख दिया जाएगा, ठीक। और दस अगर लिख दिया जाए, दस लिखा जाएगा तो सौ लिखा जाएगा। या लास्ट डे या ईयर दिया गया है तो हम लोग याद रखेंगे कि लास्ट जहाँ पर भी दिख जाएगा आप लोगों को तो उसमें द प्रीवियस लगाना है, द प्रीवियस जरूर लगाना है। देखिए डे लिखा है तो डे लगा देंगे, अगर ईयर लिखा है, डे नहीं लिखा, लास्ट ईयर लिखा है तो लास्ट द प्रीवियस ईयर लिख दिया जाएगा, ठीक। कोई समस्या नहीं है आप लोगों को। चलिए देखिए यहाँ पे मैंने लगभग कितने अट्ठारह लिखे हैं, अट्ठारह Direct से Indirect चेंज करने के लिए ये चीज़ें लिखी हैं और ये आप लोगों को याद करना मस्ट रहेगा, तभी आप लोग Direct से Indirect बना पाएंगे। देखिए अगला क्या है, अगर द डे आफ्टर टुमारो दिया गया है, द डे आफ्टर टुमारो अगर दिया गया है तो उसको चेंज करके हम लोग लिख देंगे टू डेज लेटर। क्या लिखेंगे? टू डेज लेटर लिखेंगे, ठीक। अगर आप लोगों को टुडे दे दिया गया है, टुडे आप लोगों ने सुना ही होगा, टुडे दिया है तो दैट डे लिखा हो, दैट डे लिखना पड़ेगा आप लोगों को Indirect बनाते टाइम, ठीक। अगर नेक्स्ट दे दिया गया है तो द फॉलोइंग लिखेंगे, क्या लिखेंगे? द फॉलोइंग लिखा जाएगा। अगर नेक्स्ट दिया गया है तो द फॉलोइंग लिखा जाएगा, ठीक। और अगर कम दे दिया गया है, अगर कम आ जाए उसमें कहीं पे तो गो लिखा जाएगा, उसका क्या लिखा जाएगा? गो लिखा जाएगा। और अगर लास्ट दिया गया है, क्या दिया गया है? लास्ट दिया गया है, मैंने अभी बताया आप लोगों को, अगर कहीं पे लास्ट दिख जाए अगर आप लोगों को तो उसमें क्या लगाना है? द प्रीवियस लगाना है। क्या लगाना है? द प्रीवियस लगाना है। दो चीजें आप लोगों को याद रखिए कि अगर जहां पर द लास्ट दे दिया जाए या अगर लास्ट लिखा जाए तो वहां पे द प्रीवियस लगाना रहेगा, ठीक, अगर लास्ट लिखा जाए। और अगर नेक्स्ट आ जाए, कहीं पे नेक्स्ट आ जाए तो द फॉलोइंग लिखना रहेगा, बाकी आगे जो दिया रहेगा उसी हिसाब से चेंज कर देंगे, ठीक। तो देखिए नेक्स्ट और द फॉल, नेक्स्ट और लास्ट याद रखना है कि नेक्स्ट में द फॉलोइंग लगेगा, लास्ट में द प्रीवियस लगेगा, ठीक। आइए आगे देख लेते हैं। टुमारो लिखा हुआ है तो टुमारो कल होता है ना, तो यहाँ पे द नेक्स्ट डे लिखेंगे। क्या लिखेंगे? द नेक्स्ट डे लिखेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने लिखाया है अभी the day after tomorrow, the day after tomorrow के लिए टू डेज लेटर लगाया गया है, है ना। लेकिन यहाँ पे टुमारो लिखा है मतलब कल, टुमारो मतलब कल जो आने वाला होगा, ठीक। तो देखिए उसको लिखेंगे द नेक्स्ट डे जो अगला दिन होगा, और द फॉलोइंग ये दो डे जो आ रहा है, डे अगला डे जो आ रहा है, या the day after, the day after जो आज के बाद जो कल दिन आएगा। यहाँ पे नेक्स्ट लिखा हुआ है, द फॉलोइंग यूज किया गया है। देखिए नेक्स्ट आ गया तो उसी के साथ में उसी का भाई फॉलोइंग भी आ जाएगा, ठीक। और अगर यस्टरडे लिखा गया है जो मतलब बीत गया है जो कल, तो द प्रीवियस डे लगेगा। प्रीवियस डे कैसे? लास्ट मतलब पिछला वाला, तो यहाँ पे द प्रीवियस डे लिखा जाएगा। और या फिर अगर इसको नहीं लिखना आप लोगों को तो the day, the day before आप लोग लिख सकते हैं, ठीक। देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए गए हैं, द नेक्स्ट डे लिख दीजिए, या फिर द फॉलोइंग डे लिख दीजिए, या फिर द डे आफ्टर लिख दीजिए। तीनों में से कोई चीज़ आप लोग लिख सकते हैं, जो आप लोगों को पसंद हो या कोई याद हो जाए जो चीज़ आप लोग वो लिख दीजिएगा, ठीक। और यस्टरडे में द प्रीवियस डे में से द, द डे बिफोर में से कोई चीज़ अगर आप लोगों को याद हो जाए वो वाली लिख दीजिएगा। ज़्यादातर तो द, द प्रीवियस डे सभी लोग लिखते हैं, ठीक। चलिए ना लास्ट नाइट, क्या लिखा? लास्ट नाइट। मैंने लास्ट के लिए आप लोगों को बताया द प्रीवियस लगेगा, द प्रीवियस लगेगा, तो यहाँ पे आप लोगों को द प्रीवियस तो आंख मूंद, आंख मूंद के लिख देना है, और अगर नाइट लिखा है तो यहाँ पर नाइट लिख दिया जाएगा। बस आप लोगों को इतना चेंज करना है, ठीक। नेक्स्ट वीक क्या लिखा गया है? नेक्स्ट वीक लिखा गया है। देखिए नेक्स्ट के लिए क्या लगाते थे? द फॉलोइंग लगाते हैं, और वीक लिखा तो वीक लिख दीजिए, ठीक, कोई समस्या नहीं है। A year ago, a year ago को हम लोग क्या लिखेंगे? ए ईयर बिफोर चेंज करके। एगो मैंने कहीं पे लिखा है, देखिए यहाँ पे एगो मैंने लिखा है, एगो का क्या होता है? बिफोर होता है Indirect में, ठीक। तो यहाँ पे ए ईयर एगो लिखा तो ए ईयर बिफोर लिख देंगे, या फिर द प्रीवियस ईयर लिख सकते हैं, द प्रीवियस ईयर लिख सकते हैं, ठीक। The day before, the day before yesterday, the day before yesterday को चेंज करके टू डे बिफोर या फिर अर्लियर, बिफोर या फिर अर्लियर, मतलब कि द डे बिफोर यस्टरडे देखिए जो आ, पिछला वाला हो जाएगा, ठीक, इसके लिए तो टू डे बिफोर या फिर अर्लियर लगा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट ईयर लिखा गया, क्या लिखा गया? नेक्स्ट ईयर लिखा गया है, तो इसको हम लोग द फॉलोइंग ईयर लिख देंगे, इसी हिसाब से जो अभी पीछे हम लोगों ने देखा है। चलिए मैं इतना समझ सकता हूं कि आप लोगों ने मैंने जितना बताया है ये टेबल अब तक आप लोगों को एकदम लर्न हो गई होगी। अगर लर्न नहीं हुई है, हो सकता है सिक्सटी परसेंट या सेवेंटी परसेंट आप लोगों को आ गई होगी, और आप लोग ये टेबल बना लीजिएगा और इसको एक से दो बार तीन बार लिख लीजिएगा, बना लीजिएगा टेबल दो से तीन बार, आप लोगों को हंड्रेड परसेंट याद हो जाएगी ये टेबल, दोबारा आप लोगों को याद करना नहीं रहेगा। और अगर इस तरह नहीं याद होता है तो हमारी ट्रिक एक समझ लीजिए, वो कैसे याद करना है आप लोगों को। देखिए अब जब आप लोग सेंटेंस करेंगे, जब डायरेक्ट से Indirect बनाना स्टार्ट करेंगे तो उसमें ये चीज़ें जब आएंगी तो आप लोग यहीं से जो आप लोगों के पास टेबल बनी रहेगी वहीं से आप लोग चेंज करना, देख के चेंज करना, ठीक। अगर आप लोग देख के चेंज करेंगे, मैं आपसे गारंटी लेके कहता हूं, अगर आप लोगों ने टुमारो अगर एक बार देख के चेंज किया है और उसको अगर दूसरी बार देख के चेंज किया है उसी टेबल से, मैं कहता हूं तीसरी बार आप लोगों को टेबल देखनी नहीं पड़ेगी, तुरंत आप लोग the next year, the next day या द फॉलोइंग डे लिख देंगे तीसरे सेंटेंस में जहां पर टुमारो आ जाएगा। तो इसी तरह आप लोग सेंटेंस चेंज करते रहिए, टेबल देखते रहिए, और हो सकता है आप लोगों को 15 से 20 25 सेंटेंस बनाने के बाद ये पूरी टेबल खुद लर्न हो जाएगी कि टेबल पलट के देखनी नहीं रहेगी कि देखें ये यस्टरडे का क्या होगा, लास्ट नाइट का क्या चेंज होके आएगा, ये कभी आप लोगों को देखना नहीं रहेगा, ठीक। बाकी आप लोगों को मैंने ये टेबल बताई है और इसमें से मान लीजिए, देखिए इसको मैं इरेज करता हूँ अब, ठीक, इसको इरेज करता हूँ, सिर्फ एक सेंटेंस बताऊंगा, बाकी मैं आप लोगों को कल इसके सेंटेंस बताऊंगा, आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक। तो देखिए मैं आप लोगों को इसको एक, इसको इरेज करके एक सेंटेंस बता देता हूँ, आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये चीज़ें कैसे चेंज करना रहेगा। देखिए आप लोग वो कैसे सेंटेंस चेंज करते हैं। और अब बस आप लोगों को कभी भी टेबल याद करनी नहीं रहेगी, सिर्फ आप लोग 20 सेंटेंस इसके बना लीजिएगा, ठीक। देखिए मैं एक, एक सेंटेंस लिखे दे रहा हूँ, his mother said, his mother said, comma inverted comma, the room, the room was very hot last night, ठीक, ये सेंटेंस लिखा गया है। तो देखिए इसको कैसे चेंज करना रहेगा और इसमें कहाँ पे समय या निकटता सूचक शब्द दिए गए। देखिए यहाँ पे लास्ट नाइट दिया गया है, ठीक, यहाँ लास्ट नाइट दिया गया है, टाइम दिया गया है, और इसको चेंज करके हमको सेंटेंस बनाना है, Direct से Indirect बनाना। तो देखिए यहाँ पे his mother, his mother said का सेड लिख दीजिए, कामा इन्वर्टेड कामा को हटा के दैट लिख दीजिए, फिर द रूम, द रूम. अब आप लोगों के माइंड में चल ही रहा होगा कि आगे क्या लिखा जाएगा, है ना, आप लोग खुद ही सोच रहे होंगे। देखिए वाज लिखा गया है, यहाँ पे वाज यूज किया गया हेल्पिंग वर्ब, मतलब पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, और ये चेंज होके किस में जाएगा, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में जाएगा। तो यहाँ पे क्या लगेगा, हैड बीन, क्या लगेगा, हैड बीन, और उसके बाद very hot, very वेरी हॉट। और देखिए लास्ट नाइट को मैंने क्या बताया था, लास्ट नाइट में मैंने बताया था अगर लास्ट कहीं पे लिखा गया है तो उसको द प्रीवियस लिखा जाएगा, बाकी आगे जो लिखा वो उसी हिसाब से लिखा जाएगा। लेकिन यहाँ नाइट लिखा गया तो हम लोग द प्रीवियस नाइट लिखेंगे, ठीक। तो लिख देते हैं यहाँ पे चेंज करके द प्रीवियस नाइट। बस आप लोगों का ये सेंटेंस एकदम बढ़िया से चेंज हो गया। अगर मान लीजिए कहीं पे दिस लिखा है तो आप उसको दैट लिख दीजिए, दीज लिखा है तो दोज लिख दीजिए, और बस इसी का नाउ का देन लिख दीजिए। इसी तरह आप लोगों को एक बिफोर, इसी तरह सारा सेंटेंस चेंज करके आप लोगों को लिखते रहना है, ठीक। आगे कुछ सेंटेंस और हम बता देंगे छांट के कि अच्छे अच्छे जो सेंटेंस रहेंगे वो बता देंगे आप लोगों को। बस ये आशा करता हूँ ये सेंटेंस मैंने बताया है समझ में आ गया होगा, और आप लोगों को टेबल कैसे यूज करनी है वो भी समझ में आ गई होगी अच्छे से, है ना। बाकी आप लोग ये टेबल अच्छे से तैयार ज़रूर कर लीजिएगा। बस आज की वीडियो में बस इतना ही, ये टेबल बतानी थी। बस लगभग चीज़ें समाप्त होने वाली हैं और असर्टिव सेंटेंस हमारा लगभग समाप्त होने वाला है। कुछ हमारे एक सौ दो वीडियो, एक दो वीडियो और बनाने पड़ेंगे, बस हमारा असर्टिव सेंटेंस समाप्त हो जाएगा, ठीक। और बाकी फिर अपनी वही स्टोरी कि अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि मेरे हर वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचते रहें। और मेरे वीडियोस को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। और ये जो मैंने अपने आप लोगों को इतना बताया है, अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और शेयर ज़रूर करिए अपने मित्रों तक, ताकि उन लोग भी इसका लाभ उठा पाएँ, ठीक। धन्यवाद।